पुलवामा पर जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल Satyapal Malik के खुलासे के बाद BJP बैकफुट पर है। इस बीच सीबीआई ने Satyapal Malik को नोटिस भेज दिया है। सीबीआई 27 या 28 तारीख को Satyapal Malik से पूछताछ करेगी, लेकिन सीबीआई के नोटिस को लेकर विपक्षी दल नाराज हो गए हैं। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार को घेर लिया है। तो दूसरी ओर केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने इसे लेकर सफाई भी दी है। रिपोर्ट देखें। जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल Satyapal Malik से अब सीबीआई पूछताछ करेगी। पूछताछ का दिन भी तय हो गया है। 27 या 28 अप्रैल को मलिक से पूछताछ की जाएगी, लेकिन सीबीआई का नोटिस अब मोदी सरकार की मुश्किलें बढ़ाता दिखाई दे रहा है। कांग्रेस प्रवक्ता Pawan Khera ने कहा कि BJP ने आज हमारे उन आरोपों पर मुहर लगा दी है कि सरकार अपने खिलाफ उठने वाली हर आवाज को दबा देना चाहती है। Pawan Khera ने कहा कि हैरानी की बात नहीं है कि सीबीआई को Satyapal Malik के पीछे छोड़ दिया गया है, लेकिन हैरानी इस बात की हुई है कि ये करने में साहब को 10 दिन क्यों लग गए। शायद सीबीआई एजेंसियां साहब की सुन नहीं रही हैं। Satyapal Malik ने खुलासा किया कि पुलवामा के पीछे इंटेलिजेंस की चूक थी, लेकिन पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा चुप रहो। Pawan Khera ने बिना नाम लिए पीएम नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। उन्होंने यहां तक कहा कि Satyapal Malik ने जब पीएम से गोवा के भ्रष्टाचार की बात रखी तो एक्शन गोवा के सीएम पर नहीं बल्कि मलिक पर हुआ। जब सत्यपाल ने राम माधव का नाम लिए बिना 2021 में भ्रष्टाचार की बात रखी तब भी सीबीआई ने पूछताछ मलिक से की। दरअसल अब ये संदेश सीबीआई के जरिए दिया जा रहा है कि तुम चुप रहो। इसके बाद BJP को चौतरफा घिरते देख गृह मंत्री Amit Shah ने इस मामले पर सफाई देते हुए कहा कि BJP से अलग होने के बाद उन्हें ये सारी बातें क्यों याद आने लगी हैं। उनकी अंतरात्मा उस वक्त क्यों नहीं जागी जब वो सत्ता में बैठे थे। BJP ने ऐसा कुछ नहीं किया जिसे छिपाना पड़े। BJP की सफाई से ये तो साफ हो गया है कि Satyapal Malik के दावों में कितना दम है। db live ki report.